दुनिया में जितनी भी टास्क फोर्स होती हैं, उनके पास एक फुली ट्रेंड डॉग भी होता है, जो उस टास्क फोर्स की केस सॉल्व करने में मदद करता है। इन Dogs को इतनी ट्रेनिंग करवाई जाती है, जिसके बाद उन्हें टास्क फोर्स का मेंबर बना लिया जाता है। इन Dogs को इतनी टफ ट्रेनिंग दी जाती है, जिसके बाद ये डॉग एक आम डॉग से काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट बन जाते हैं। इन Dogs की फाइनल ट्रेनिंग में एक बिल्ली को इन सिलेक्टेड Dogs के सामने रखा जाता है, जो कि इन Dogs के लिए काफ़ी टफ स्टेप होता है। अगर इन Dogs में से कोई डॉग इस बिल्ली पर अटैक करता है तो उसे टास्क फोर्स से बाहर कर दिया जाता है। और अगर उस बिल्ली के सामने कुत्ता सेल्फ कंट्रोल कर लेता है और उस बिल्ली पर अटैक नहीं करता तो उस डॉग को टास्क फोर्स में शामिल कर लिया जाता है।